Hello friend, welcome back to our YouTube channel mining concept. आज डिफिनेशन सीरीज़ का फोर्थ वीडियो है। इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट डिफिनेशन को डिस्कस करूंगा। ये एग्जामिनेशन के व्यू से ये डिफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एज ए माइनिंग इंजीनियर इसको जानना समझना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए आज देखते हैं इस डिफिनेशन को। What is mining? Mining क्या है? तो पहले माइनिंग को समझते हैं, फिर नेक्स्ट आगे देखेंगे। तो mining is the process of excavating economically valuable minerals from the earth crust. Mining एक ऐसा प्रोसेस है जो इकोनॉमिकली जो बेनिफिशियल minerals होगा उसको हम एक्सट्रैक्ट करते हैं। एक माइनिंग एक प्रोसेस है। अब समझेंगे हम एक टर्म जो यूज़ हुआ है minerals. Minerals क्या है? तो minerals को चलिए देखते हैं। तो minerals क्या है, चलिए minerals को समझते हैं। तो minerals, minerals is a homogeneous and naturally occurring substance having definite chemical property and structure. तो minerals हम उसको कहते हैं जिस, जिसका एक होमोजीनियस और केमिकल प्रॉपर्टी उसका हर जगह सेम रहता है, और क्या है कि उसका स्ट्रक्चर कुछ खास डिफिनेट स्ट्रक्चर होगा, तो उसको हम कहेंगे minerals. अब minerals में एक टर्म यूज हुआ है होमोजीनियस। इस होमोजीनियस का मतलब है कि मान लीजिए कोई अगर कोल ब्लॉक ही है, अगर मान लीजिए ये कोल है, तो कोल का यहाँ कोल का जो मटेरियल है जैसे कार्बन है, कार्ब, वॉलेटाइल कुछ मटेरियल है, तो सब चीज़ जो है कंटिन्यूअसली सब जगह रहेगा। होमोजीनियस का मतलब है कि कार्बन कार्बन सब जगह कार्बन कार्बन माने होमोजीनियसली कंटिन्यूअसली पूरा ब्लॉक में वो चीज़ रहेगा, तब हम बोलेंगे उसको होमोजीनियस। होमोजीनियस मटेरियल का मतलब है कि मटेरियल है तो पूरा कंटिन्यूअसली उसमें उसका इंटरनल मटेरियल उसमें रहना चाहिए, तब हम कहेंगे होमोजीनियस। तो homogeneous substance and naturally occurring substance having definite chemical properties and structure, that is called minerals. अब हम लोग समझेंगे ore को। चलिए ore, ore क्या है देखते हैं।
तो और क्या है, कोई minerals ही है जो minerals को हम इकोनॉमिकली एक्सट्रैक्ट करते हैं, जो हमको बेनिफिट दे सकता है, उस minerals को ही हम ore कहते हैं। जो mineral हम एक्सट्रैक्ट करने के बाद हमको बेनिफिट दे सकता है इकोनॉमिकली, उसको हम कहेंगे ore। जैसे कुछ minerals इंडिया में बेनिफिट माने एक्सट्रैक्ट करने के बाद हमको बेनिफिट होता है तो उसको हम कहेंगे ore। और कुछ ore जो है अदर कंट्री में वो एक्सट्रैक्ट करने के बाद बेनिफिशियल है तो अदर कंट्री के लिए वो ore है, लेकिन यहाँ के लिए ore नहीं है। जैसे आयरन कार्बोनेट, ये minerals जो है इंडिया में अगर इसका एक्सट्रैक्शन हो या माइन हो तो माइन होने के बाद ये इंडिया में बेनिफिशियल नहीं है, इस बेनिफिट नहीं दे पाता है, इसलिए हमारे लिए ये ore नहीं है, ये minerals ही रहेगा। आदर देख लीजिए, जैसे फेरिक सल्फेट यानी कि आयरन सल्फेट जो है यहाँ के लिए ore है, लेकिन कुछ कंट्री में वो ore नहीं है, क्योंकि अदर कंट्री में ये बेनिफिट नहीं दे पाता है, माइन करने के बाद ये बेनिफिट नहीं दे पाता है, इसके चलते इसको हम अदर कंट्री के लिए इसको हम कहेंगे minerals, ore नहीं। तो कहने का मतलब है कि सभी ore जो होगा minerals नहीं होगा, लेकिन सभी ore जो है minerals है। तो हम समझा mining क्या है और minerals क्या है और ore क्या होता है। अब हम समझेंगे कि minerals का टाइप क्या है, कितने टाइप की minerals mining टर्म में हम उसको यूज़ करते हैं। चलिए देखते हैं। तो minerals को हम तीन तरह से बांट सकते हैं, फ्यूल minerals, मेटालिक minerals और नॉन मेटालिक minerals। तो फ्यूल minerals में आप एग्जाम्पल ले सकते हैं कोल और पेट्रोलियम। कोल और पेट्रोलियम। इसमें आप मेटल, मेटल minerals में आप ले सकते हैं bauxite, bauxite, pyrite, sorry pyrite, और इसमें आप ले सकते हैं नॉन मेटेलिक में, नॉन मेटेलिक में आप ले सकते हैं माइका, सिलिका, फेल्डस्पार। तो ये सब जो है नॉन मेटालिक minerals है, मेटालिक minerals है और आपका फ्यूल minerals। तो दोस्तों minerals तीन टाइप का, फ्यूल minerals, मेटालिक minerals और नॉन मेटालिक minerals। तो हमको माइनिंग, हम लोग कौन माइनिंग से रिलेटेड है, तो हम लोग फ्यूल minerals को बढ़िया से समझते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। तो चलिए कुछ और टर्म है जैसे सीम और वेन क्या है, इसको देख लेता हूँ। तो सीम क्या है, या layer of minerals deposit is called seam. जो mineral डिपॉजिट का एक लेयर होगा उसको हम सीम कहेंगे। आप एग्जाम्पल की तरह एग्जाम्पल से देख सकते हैं। मान लीजिए ये अर्थ का सरफेस है, इसमें कुछ सेल सोल है, सॉयल है, मान लीजिए सॉयल है, फिर सेल आ गया, फिर यहाँ कोल आ गया, फिर मान लीजिए और कुछ मटेरियल आ गया, मान लीजिए फिर स्टोन आ गया। तो इस तरह से एक लेयर में बटा हुआ है। तो mineral डिपॉजिट जो होगा, उस एक लेयर जो mineral डिपॉजिट का होगा उसको हम कहेंगे seam. In term generally coal mining में यूज होता है। और सेम थिंग इस वेन जो है आपका मेटल माइंस में जो mineral डिपॉजिट का एक लेयर जाता है तो उसको हम वेन कहते हैं। तो दोस्तों आज हम कोशिश किया कि सारा टर्म को बढ़िया से डिस्कस किया जाए और कोशिश भी किया कि आप समझे, और आशा करता हूँ कि आपको बेनिफिट, बेनिफिट मिलेगा। और बहुत जल्द मैं नेक्स्ट वीडियो आपके सामने ले आऊँगा। आज के लिए बस इतना ही। जो दोस्त अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट में कुछ ना कुछ ज़रूर लिखें। Thank you for watching.